नमस्ते दोस्तों, आज की नई कक्षा में मैं डॉक्टर कलावती सांबरेकर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आप सभी को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज की कक्षा में हम फिर से Revision स्टार्ट कर रहे हैं, क्योंकि एक कहानी यह भी मनु भंडारी इस पाठ तक हमारा जो गद्य भाग का सिलेबस है वो ख़त्म हो जाता है। और उसके अनुसार हम आज के कक्षा से फिर से हर एक पार्ट Revision करेंगे। उसके साथ साथ मुख्य प्रश्नोत्तर, इम्पोर्टेंट प्रश्नोत्तर जो है वो डिस्कस करेंगे और पीडीएफ फाइल में आपको प्रश्न पत्रिकाएँ दी जाएगी, उसको लिखकर आपको हमें कॉलेज तक पहुंचाना है। उसकी जानकारी आपको अगली क्लास में डिटेल में मिल जाएगी। तो आज से हम फिर से हर एक पाठ का सारांश देखेंगे और कुछ प्रश्नोत्तरों की चर्चा करेंगे। सुजान भगत यह पाठ प्रेमचंद द्वारा लिखा गया है। मुंशी प्रेमचंद जी उनका नाम है। इस पाठ के अंक है कुल मिलाकर पाँच अंकों के लिए ये पाठ आपको परीक्षा में आएगा। इसमें मुख्य पात्र है इम्पोर्टेंट कैरेक्टर्स सुजान, बुलाकी, भोला और शंकर। और एक महत्वपूर्ण पात्र है वो है भिक्षुक। तो इसका सारांश यहाँ पर दिया गया है, उसी को हम आज डिस्कस करेंगे और प्रश्नोत्तर देखेंगे। सुजान भगत ये कहानी एक किसान की कहानी है। किसान सुजान भगत कैसे एक किसान से भगत बनता है, इसकी यह कहानी है, जिसमें ग्रामीण जीवन को दर्शाया गया है। किसान सुजान भगत बनने के बाद गांव में उसकी प्रतिष्ठा बढ़ जाती है, लेकिन अपने ही घर में उसका दिन ब दिन अनादर होता जाता है। पुत्र और पत्नी द्वारा अपमानित अपने खोए हुए आदर को पुनः प्राप्त करने हेतु अत्याधिक श्रम वो करता है और उस परिश्रम को ऐसी सफलता मिलती है कि रोग लोग सारे हट्टे बट्टे रह जाते हैं, लोग आश्चर्यचकित रह जाते हैं और ऐसी सफलता उसको मिलती है कि इतने उम्र में भी कोई इंसान इस तरह से खेती कर सकता है, यह विश्वास किसी को नहीं होता। उसके दो बेटे भी हैरान रह जाते हैं कि पिताजी की उम्र हो गई है, फिर भी वो हमसे ज़्यादा काम करते हैं। और ऐसी फसल सुजान उगाता है कि बखारी में अनाज रखने को जगह नहीं मिलती। बखारी यानी जो स्टोर रूम होता है, जिसे पूरे साल के लिए अनाज जिसमें स्टोर किया जाता है, उसको बखारी कहते हैं। उस बखारी में अनाज रखने की जगह नहीं होती, इतना अनाज, इतनी फसल उस साल आती है। ये बिल्कुल सुजान की मेहनत की ही कमाई थी और वह धीरे धीरे अपना खोया हुआ अधिकार फिर से प्राप्त करता है। ये इस कहानी का सारांश है। आपको Revision से बहुत सारे फ़ायदे होंगे। एक तो जिस तरह से, जिस प्रकार से हम पढ़ रहे हैं यूट्यूब चैनल के ज़रिए, अगर आपको पहले समझ में भी नहीं आया तो फिर से आप ये Revision क्लासेस जो सुनेंगे, तब आपको फिर से ये जो टॉपिक्स है वो अच्छे तरह से याद हो जाएंगे और परीक्षा के दृष्टिकोण से किस तरह से ये पाठ महत्वपूर्ण है, इसकी पूरी पूरी जानकारी आपको मिलेगी। अभी जिस प्रकार सुजान भगत अपनी हक को, अपने अधिकार को प्राप्त करने के लिए मेहनत करता है और सफलता प्राप्त करता है और फिर से उसको अधिकार मिल जाते हैं, ये हमने कहानी में देखा है। और इससे और कुछ बातें प्रूव होती हैं, जैसे कि सुजान का बेटा भोला जो उसके बाप के न कमाने की वजह से उसको निकम्मा कहता है, पत्नी उसे वैल्यू नहीं करती। उसी तरह से हमारे सामान्य जीवन में भी होता हुआ हम देखते हैं। और उसी वजह से जो बुज़ुर्ग है उनकी तरफ अनदेखापन और उनका अपमान घरों में होता रहता है।
पर यहाँ पर और एक बात क्या पता चलती है कि उन्हें कम मत समझिए, वे भी इंसान ही है और उन्हें, उन्होंने कमाई हुई या उन्होंने किया हुआ जो काम है वो हमेशा बोलता है। सुजान भगत बूढ़ा नहीं हुआ था, केवल संत बन चुका था और संत बनने के बाद उसने थोड़ा बहुत काम छोड़ दिया था और उसके घर के लोगों ने उसे निकम्मा ठहरा दिया। पर सुजान ने अपने फिर से परिश्रम करके दिखा दिया कि मैं वही सुजान हूँ जो पहले दिन को दिन नहीं समझता था, रात को रात नहीं समझता था और मेहनत करता था। मैं वही सुजान हूँ। मैं भगत बन गया हूँ पर खेती बाड़ी करना मैंने भूला नहीं है। तो इस प्रकार ये बहुत अच्छा मैसेज जो है हम सबको सुजान भगत कहानी से मिलता है कि परिश्रम का जो फल होता है वो हमेशा ही मीठा होता है। इसीलिए उम्र कोई भी क्यों ना हो, हमें हार्ड वर्क करना चाहिए और हमें जो भी प्राप्त करना है उसके लिए काम कर्तव्य निभाना आवश्यक है। और अपने माता पिता, हम अपने बुज़ुर्ग जो भी घर के लोग हैं, उनकी उम्र हो गई है, इसका अर्थ वे निकम्मे हैं ये नहीं होता। उनको बराबर का जो सम्मान है वो मिलता रहना चाहिए। ये इस कहानी से हमें पता चलता है। तो अभी हम इसके प्रश्नोत्तर देखेंगे। पहला प्रश्न है, एक शब्द या वाक्यांश या वाक्य में उत्तर लिखिए। सीधे साधे किसान धन आते ही किस ओर झुकते हैं? सीधे साधे किसान धन के आते ही धर्म और कीर्ति की ओर झुकते हैं। यहाँ पर सेंटेंस पूरा करना बहुत आवश्यक है। शब्द के लिए भी आपको अंक मिलेंगे ही, पर वाक्य पूर्ण किया तो उत्तर और अच्छा दिखाई देता है। दूसरा प्रश्न है, कानूनगो इलाके में आते तो किसके चौपाल में ठहरते हैं? तो कानूनगो इलाके में आते तो सुजान महतो के चौपाल में ठहरते हैं। तीसरा प्रश्न, सुजान ने गांव में क्या बनवाया? सुजान ने गांव में कुआं बनवाया।
सुजान ने गाँव में कुआँ बनवाकर लोगों के लिए बहुत सारी सहूलतें जो है उपलब्ध कराई थी, है ना? तो सुजान बहुत ही सामाजिक व्यक्ति था, संवेदनशील व्यक्ति था। सुजान की पत्नी का नाम क्या है? चौथा प्रश्न है। सुजान की पत्नी का नाम बुलाकी है। पांचवा प्रश्न, सुजान के बड़े बेटे का नाम क्या है? तो सुजान के बड़े बेटे का नाम है भोला। छठा प्रश्न है, सुजान के छोटे बेटे का नाम क्या है? सुजान के छोटे बेटे का नाम शंकर है। सातवां प्रश्न, कौन द्वार पर आकर चिल्लाने लगा? तो आपको पता है कि भिक्षुक, भिखमंगा, ये दोनों शब्द उपयोगी है। भिक्षुक द्वार पर आकर चिल्लाने लगा। अगला प्रश्न है, बुढ़ापे में आदमी की क्या मारी जाती है? तो बुढ़ापे में आदमी की बुद्धि मारी जाती है। घर में किसका राज होता है? जो कमाता है उसका घर में राज होता है। यानी यहाँ पर सुजान जब कमाता था तो उसको सारे हक थे। जब भोला कमाने लगा तो भोला को सभी हक दिए गए। तो वैसे जो कमाता है वही घर का सब कुछ होता है। कटिया का ढेर देखकर कौन दंग रह गई? कटिया यानी चारा जो काट कर, हरा चारा जो काट कर बैलों भैंसों को डाला जाता है, बैल भैंस गाय, और उसको बहुत ही अच्छे तरीके से सुजान ने काटा था और रात भर में इतना चारा काट दिया कि सबको आश्चर्य हो गया। इसीलिए बुलाकी उसकी पत्नी भी दंग रह गई। दंग रहना यानी आश्चर्यचकित रहना। सुजान की गोद में सिर रखने, रखे किन्हें अकथनीय सुख मिल रहा था। तो सुजान की गोद में सिर रखकर कौन सुखी अपने आप को समझ रहा था? तो उसके दोनों बैल जो बहुत सारे प्रति परिश्रम करके वापस आने के बाद सुजान के द्वारा जो प्रेम और स्नेह मिल रहा था, उसकी वजह से ये बहुत ही खुश थे और सुखी महसूस कर रहे थे। आखिरी प्रश्न है, भिक्षुक के गांव का नाम लिखिए। भिक्षुक के गांव का नाम है अमोला।
तो इस तरह से एक शब्द या वाक्यांश या वाक्य में उत्तर लिखना है। तो इसके लिए आपको एक एक मार्क्स मिलेगा। यहाँ पर और एक बात कि कई प्रश्नों, प्रश्न पत्रिकाओं को अगर आप देखेंगे तो वन लाइन आंसर्स में कई बार बहुत ही आसान प्रश्न पूछे जाते हैं। सुजान भगत के पाठ से संबंधित प्रश्न तो आएँगे ही आएँगे, पर हाल ही में मैंने ये ऑब्ज़र्व किया है कि इस पाठ का एक भी प्रश्न आपको कई बार दिखाई भी नहीं दे सकता। तो आपको तीन मार्क्स के जो प्रश्न हैं, यानी दीर्घोत्तरी जो है, उनको बहुत अच्छी तरीके से याद करना चाहिए, क्योंकि वन लाइन आंसर्स में से एक आध बार आया नहीं प्रश्न तो तीन मार्क्स के लिए और व्याकरण में तो ज़रूर आएगा। तो इसीलिए पूरी पूरी तैयारी हमें करनी चाहिए। तो कुल मिलाकर बारह प्रश्न हैं और मैं जो आपको क्वेश्चन पेपर दूँगी उसमें आपको इम्पोर्टेंट प्रश्न पूछे जाएँगे। आप पहले इस पाठ को अच्छी तरह से पढ़ लीजिए, सारांश को जान लीजिए और बिना देखे इस प्रश्न पत्रिका को लिखेंगे, ये आशा है। अगली क्लास में आपको वो पीडीएफ क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। सुजान महतों की संपत्ति बढ़ी तो क्या करने लगा? तो सुजान जब उसके पास पैसा आया तो क्या करने लगा? तो सबसे पहला महत्वपूर्ण जो पॉइंट है वो है वो अध्यात्म की तरह बढ़ने लगा। तो दो चीज़ें करता है इंसान कि एक तो पैसा कमाकर फिर से पैसों की ओर भागता है और दूसरा दान पुण्य का काम करता है या भगत बनने की ओर उसका झुकाव होता है। धर्म और कीर्ति इन दोनों की ओर झुकाव होता है कई लोगों का। तो यहाँ से फर्स्ट पैराग्राफ में जो भी सुजान के बारे में दिया गया है वो पॉइंट्स के अनुसार इस उत्तर में हमें लिखना है। यहाँ पर केवल मैं डिस्कशन कर रही हूँ और मैंने प्रश्नोत्तर आपको पिछले बार जब मैंने पहले शुरुआती वीडियोस में मैंने जब आपको सुजान भगत पढ़ाया है, तब मैंने सभी प्रश्नों के उत्तर आपको दिए हैं।
घर में सुजान भगत का अनादर कैसे हुआ? वैसे तो अनादर उसका बार बार होते हुए दिखाई दिया, पर मुख्य रूप से जब भोला ने उसके हाथ से छबड़ी छीन ली, तब उसका अनाज अनाज जब देने गया वो और भिक्षुक को, और उसके हाथ से वो जो अनाज की टोकरी है वो भगत ने छीन ली। और ये सेंध का माल, यानी ये तो मुफ़्त का माल तो नहीं है कि आप ऐसे ही लूटेंगे, ये कहा है। तो यहाँ पर बहुत बड़ा अपमान सुजान का होता है, क्योंकि सुजान घर का स्वामी है, घर का बुज़ुर्ग है और उसे हक नहीं है कि वो केवल एक टोकरी भर भी अनाज किसी को दे। तो ये जो संदर्भ है वो आपको यहाँ पर लिखना है। सुजान भगत के पेड़ के नीचे, सुजान भगत पेड़ के नीचे बैठकर क्या सोचता है? वो उसको सारा जो अपना अतीत है वो याद आता है कि मैंने इस घर को बनाने के लिए क्या क्या किया, क्या नहीं किया, और बेटे तो बेटे, पत्नी भी मुझे आज आदर सम्मान नहीं करती, मुझे थोड़ा बहुत दान करने का भी हक नहीं है क्या? ये सुजान सोचते बैठता है। पत्नी पर ज़्यादा गुस्सा उसको आता है। सुजान भगत को सबसे अधिक क्रोध बुलाकी पर क्यों आता है? क्योंकि इसी जुड़ा हुआ प्रश्न है एक दूसरे से कि सुजान को क्यों गुस्सा आता है अपनी पत्नी पर? क्योंकि पत्नी ने सब कुछ देखा हुआ है, जाना हुआ है कि उसने कैसे पाई पाई कमा कर और मेहनत करके ये सभी विभूति कमाई है। खेत, घर ये सब उसने बनाया हुआ है और ये देखते हुए भी उसकी बहुत सारी सेवा करके सभी उसके हाथ में देकर भी पत्नी ने उसे नहीं समझा। पत्नी ने भी बच्चों के साथ मिलकर उसका अपमान किया, इसीलिए पत्नी बुलाकी का क्रोध जो है आता है। चैत के महीने में खलियानों में सतयुग के राज का वर्णन कीजिए। इस प्रश्न का उत्तर आपके लिए चैलेंजिंग है, क्योंकि यहाँ पर पूरी पूरी तरीके से ये उत्तर जो है पैराग्राफ में आपको एक्सप्लेन्ड नहीं मिलेगा। बाकी सभी जो संदर्भ के पर आधारित जो प्रश्नोत्तर है वो सारे आपको पैराग्राफ्स में मिल जाएँगे, पर यहाँ पर आपको थोड़ा बहुत अपनी ओन विचारों को लिख लिखना होगा। चैत का महीना यानी चैत्र मास, और उस मास में जो है फसल पूरी तरह से उग आती है और इस फसल को बीज बोने से लेकर पूरी तरह से फसल यानी फल फूल आने तक जो है किसान बहुत मेहनत करता है। और ये जो चैत्र मास का महीना होता है, उस महीने में ऐसा वातावरण भी होता है और उस महीने में फसल काटी जाती है। एग्जैक्टली यही टाइम जो अभी चल रहा है विंटर, और ऐसे में बहुत सारी फसल जो है काटी जाती है। जैसे यहाँ पर बेलगाम रीजन में आप चावल की खेती देख सकते हैं। तो इसी समय में सभी फसल को काटते हैं और बहुत सारा जो अनाज है खेतों में किसान को मिल जाता है। तो किसान के लिए सतयुग यानी क्या है, अच्छा युग। सत यानी क्या, अच्छा। तो सतयुग का राज यानी अभी सब कुछ उसने पा लिया, ऐसा एहसास जो है हर एक किसान को होता है, क्योंकि सात आठ महीनों की मेहनत होती है, है ना। तो बहुत कुछ उसने उस फसल को उगाने के लिए सतत प्रयास किए होते हैं। तो जिस दिन वो फसल पूरी होकर कट कर उसके घर जाती है, उस वक्त वो जो है बहुत खुश होता है और उसने सब कुछ पा लिया, ऐसा एहसास जो है हर एक किसान को होता है। इसीलिए यहाँ पर पूछा गया है कि खलियानों में सतयुग का राज यानी क्या, सतयुग का राज यानी क्या, पूरी फसल का उगा हुआ अपनी आँखों से जब जब ये किसान देखता है तो वो फूले नहीं समाता, बहुत सारी खुशी उसको होती है, यही उसका कारण है। तो आगे जो प्रश्न है वो अगली क्लास में हम डिस्कस करेंगे और आपको उसके साथ साथ प्रश्न पत्रिका जो मिलेगी अगली क्लास में उसको लिखकर कॉलेज में लाकर सबमिट करना है। धन्यवाद।